कि वेल्कम टू को पाए टेयर लेब मेरा नाम है सतिज पिचरी वीडियो में हमने टैली एरब्डे किनफ नाइन स स्बेर में कंपनीrat की information को flowing आ और modify किया था इस वीडियो में हम कंपनी को close करना itania बंद करना सीखेंगे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले आप Tally ERP 9 सब्टेयर को ओपन कर लिजे ओपन हो जाने के बाद डाउन एरो की से वर्क इन एजुकेशन बोड को आप सेलेक्ट कर लिजे और सिंप्ली इंटर कर दीजे इसके बाद यह आपको Gateway of Tally पे ले आया Left hand side पे आप देख रहे हैं यहां पर smart computer जो है वो already open है start है किसी भी company को बंद करने का एक नियम है कि वो company चालू होनी चाहिए तभी आप उसे बंद कर सकते हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे company को open करेंगे open करने के लिए आप alt plus f3 की press कीजिए जो आपको Gateway of Tally की company information window पे ले जाएगा अब हमें company को open करना है company को open करने के लिए आपके company information window पे एक option मिलता है select company का इस पर आप simply click कर दीजे या फिर आप simply enter मारते enter मारते ही यह आपको select company में ले जा लेगा जैसे कि आपको पहले पता है कि smart computer नाम की company थी वह already open थी हमें अब next जो company है वह से open करना है expert computer इसको हमने select किया और simply enter कर दिया तो आप left hand side पे देखेंगे यहां expert computer और smart computer ठीक है दौनों की दौनों अभी क्या है open है company उपन हो जाने की बाद अब हम इसे close कर सकते हैं close करने के लिए company information window पे आपको एक option मिलता है search company का down arrow से आप इससे select किजे और simply enter कर दिजे enter करने पर close company window पे ले जाएगा जहां से आपको कोई एक company select करनी है जिसे आप close करना चाहते है for example के लिए smart computer की जो company है उससे close करना चाहता हूँ उसके select किया down arrow की से simply enter मार दिया तो आप देखे यहां smart computer जो company open थी वो close हो गई है बंद हो गई है इसी तरह हम expert computer को भी close कर देते हैं वापिस search company पे गए और simply enter किया expert computer को select किया simply enter मार दिया तो अब यहां देखे यहां कोई भी company भी open नहीं है हमें company open करने के लिए select company option का उप्योग करना होता है आप लोगों से normal सा question भी पुछा जा सकता है कि company को open करने के लिए किस option का यूज किया जाता है तो आपको बताना होगा select company option का यूज के जाता है इस वीडियो में बस इतना है thanks for watching this video and like say subscribe my channel